स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वन टू सिक्स से लेकर के वन थर्टी तक क्वेश्चन देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट mcqs हैं। इससे पहले भी हमारे बहुत सारे mcqs के सीरीज चल रहे हैं कंटिन्यू इस चैनल पर। अभी तक आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबा के रखिए ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप अच्छे से तैयारी कर सकें। बुक्स वगैरह की रिक्वायरमेंट है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से आप बुक ऑर्डर कर सकते हैं। तो हम आज स्टार्ट करेंगे यहाँ पर द लार्जेस्ट इम्यूनोग्लोबिन, जो कि आपको सवाल दिख रहा होगा स्क्रीन पर। अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट्स करते जाइए ताकि आपको पता चले कि आंसर आपके कितने सही हो रहे हैं। तो आप आंसर भी करते जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दिया हुआ है सवाल, आपको देखने को मिल रहा होगा कि लार्जेस्ट इम्यूनोग्लोबिन आपसे पूछा जा रहा है। तो मैंने एंटीजन एंटीबॉडीज़ पूरा डिटेल में पढ़ाया हुआ है, मेरे चैनल पर लेक्चर हैं, आप देखिएगा डिटेल में, सारे चीज़ों के बारे में डिटेल में इन्फॉर्मेशन है, वहीं से यह सवाल उठाया गया है। तो लार्जेस्ट इम्यूनोग्लोबिन जैसे आपसे पूछा गया है, एक एक इम्यूनोग्लोबिन के बारे में थोड़ा थोड़ा हम डिस्कस करेंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। जैसे कि पहला दिया हुआ है आईजीजी, ठीक है। तो ये जो होता है स्मॉलेस्ट होता है, ठीक है। अगर सवाल पूछ लेगा, देखो एक सवाल से बहुत सारे क्वेश्चन हम निकाल करके आपको देते हैं ताकि कई सारी चीज़ें आपको पढ़ना ना पड़े। अब आपको हो सकता है कि स्मॉलेस्ट इम्यूनोग्लोबिन पूछ ले तो आप आईजीजी बता सकते हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन तो ये बन गया आपका। तो स्मॉलेस्ट ज़रूर है ये, लेकिन ऑल बॉडी फ्लूइड्स में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी सवाल आ सकता है, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है, क्लियर। ऑल बॉडी फ्लूइड्स में ये कॉमनली पाया जाता है, तो ये इम्पोर्टेंट एक इसके लिए पॉइंट हो जाता है, समझ आ रहा है। उसके बाद सेकेंड आपको दिख रहा है आईजीई। तो आईजीई की अगर हम बात करते हैं तो ये आपके लंग्स में, स्किन में या म्यूकस में आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो स्पष्ट इसमें जैसे कि एलर्जिक वगैरह अगर कोई दिक्कत है तो उसमें ये आपको हेल्प करता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसकी प्रेजेंस होती है आईजीई की। उसके बाद हम बात कर लेते हैं, नेक्स्ट है आपका आईजीएम। तो ये जो आईजीएम होता है ये आपका ब्लड और लिम्फ फ्लूइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है, समझ आया। लेकिन ये जो आईजीएम होता है ये लार्जेस्ट इम्यूनोग्लोबिन है। कौन सा? लार्जेस्ट इम्यूनोग्लोबिन, जो कि ये वाला क्वेश्चन आपका था। तो आपका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो कौन सा होगा? सी वाला, आईजीएम। तो ये जो आईजीएम होता है ये आपका लार्जेस्ट इम्यूनोग्लोबिन होता है, क्लियर। तो आप इसको याद रखेंगे ताकि आपका जब भी एग्जाम होगा वहाँ पर सवाल इस तरीके से आएंगे तो आप करेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट हमारा आईजीडी दिया है, तो इनके डिटेल पूरा आ, मैंने एंटीजन एंटीबॉडीज इम्यूनोग्लोबिन सारा डिटेल पढ़ा दिया है, वो आप पूरा लेक्चर देखेंगे तो ज़्यादा बेटर आप एक एक चीज़ के बारे में समझ पाएंगे और कहीं से भी सवाल अगर पूछा जाता है तो वो आप आंसर कर सकते हैं, ठीक है। आईजीडी अगर हम बात करें तो ये स्मॉल अमाउंट्स में आपके टिश्यूज़ में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, सबका कार्य क्या क्या होता है, सब अपने जगह पर इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं, तो उसके बारे में भी आप डिटेल में वहाँ पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। अभी हम अगर डिटेल बताने लगेंगे इसी लेक्चर में तो वीडियो लंबा हो जाएगा, हमें जल्दी से बाकी क्वेश्चन भी देखने हैं। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर वन टू सेवन क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है। द एंटीजन पॉपुलर जो होता है ऑस्ट्रेलियन एंटीजन, जिसको पुकारा जाता है ऑस्ट्रेलियन एंटीजन के नाम पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, कई बार कई एग्जामों में पूछा गया है, इसलिए आप इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर डायरेक्ट हम इसका बता देते हैं कि ऑस्ट्रेलियन एंटीजन कहा जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट है वो है ऑप्शन नंबर डी। अगर आपको आंसर पता था तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मालूम है तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये है। और बाकी ऑप्शन जो दिए हैं उनके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा टेटेनोलाइसिन। ठीक है, तो ये जो आपको है toxin produced by Clostridium tetani bacteria जो होता है क्लोस्ट्रीडियम टिटनी, आपने पढ़ा होगा। ठीक है, उसके बाद सेकंड है आपका न्यूमोकोकल एंटीजन। तो न्यूमोकोकल एंटीजन जो टेस्ट आप यू ए टी लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद मलेरियन एंटीजन, इसके बारे में आपको पता है, डिटेल में हम पढ़ा भी चुके हैं आपको, malaria antigen test, rapid test कैसे आप परफॉर्म करते हैं। तो ये तीन ऑप्शन, तो ये तीनों के तीनों नहीं हैं, इसको ऑस्ट्रेलियन एंटीजन नहीं कहा जाता है। तो ऑस्ट्रेलियन एंटीजन किसको कहा जाता है? हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन को। ठीक, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन, जिसको ऑस्ट्रेलियन एंटीजन के नाम से भी जाना जाता है, करेक्ट। तो आप इसको याद रखेंगे। उसके बाद है वन टू एट, ये आप क्वेश्चन देखेंगे, यूनिक क्वेश्चन है ये। Needle shaped refractile pointed crystals found in stool and sputum. अब स्टूल एंड स्पुटम में जो आपको निडल शेप्ड, रेफ्रैक्टाइल और पॉइंटेड क्रिस्टल जो दिखाई देते हैं, अभी तो क्लियर इस तरीके से आपको बन नहीं पाएगा उसका स्ट्रक्चर। जब हम स्टेन करते हैं, ठीक है, आप जब इसको स्टेन करेंगे ट्राइक्रोम स्टेन के द्वारा, तो इस तरीके से आपको ये पर्पल रेड कलर का क्रिस्टल दिखाई देता है आपके स्पुटम और स्टूल में। ठीक है, तो ये आपका नाम पूछा है कि उसको क्या कहा जाता है। ठीक है, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन जो आपका, अगर आपको पता है तो आप बता दीजिए, बाकी मैं आंसर पे टिक करने वाला हूँ। तो ये बाकी ऑप्शन देख लेते हैं, बाकी मैं आंसर आपको बता दूंगा। पूरा डिटेल तो मैंने आपको समझा दिया। पहला ऑप्शन आपका यूरिक एसिड दिया है, फिर कोलेस्ट्रॉल दिया है, फिर चारकोटलाइडिन दिया है, उसके बाद कैल्शियम ऑक्सलेट दिया हुआ है। ठीक है, तो यूरिक एसिड आपको पता है ये ब्लड टेस्ट है, जो कि आप यूरिक एसिड टेस्ट लगाते हैं। ठीक, उसके बाद कोलेस्ट्रॉल, ये भी एक ब्लड टेस्ट है, कोलेस्ट्रॉल टेस्ट भी आप परफॉर्म करते हैं, बाकी कोलेस्ट्रॉल के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर बने हैं। यूरिक एसिड क्या होता है, कब बढ़ता है, कब घटता है, इसके बारे में भी हमने समझा चुके हैं। उसके बाद ये सी वाला जो है ऑप्शन आपको नया लग रहा होगा कुछ लोगों को, और कई लोगों ने पढ़ा होगा अच्छे से तो उनको पता होगा। उसके बाद कैल्शियम ऑक्सलेट आपने यूरिन में देखा होगा, कैल्शियम ऑक्सलेट का क्रिस्टल किस तरीके से दिखाई देता है। यूरिन का आप जब ने माइक्रोस्कोप किया होगा तो बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, कुछ लोगों ने नहीं देखा होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप पहचानने लगेंगे जब आप माइक्रोस्कोपी करेंगे यूरिन का, तो ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट किस तरीके से दिखते हैं। तो अब थोड़ा कुछ आइडिया तो लग ही गया होगा, ए बी और डी, ठीक है, ये जो ऑप्शन है ये अलग ही आपको है, और जो बिल्कुल सी वाला ऑप्शन है ये बिल्कुल अलग ही आपको देखने को मिल रहा है। तो जी हाँ, ये सी वाला ऑप्शन जो है यही करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, जो कि आपका फॉर्म्ड होता है ब्रेकडाउन ऑफ यूस्नोफिल, ठीक है, तब आपको ये देखने को मिलता है, जो कि निडल शेप्ड में रेफ्रैक्टाइल और पॉइंटेड क्रिस्टल के फॉर्म में होता है। क्लियर। अब हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं, वन टू नाइन। बहुत ही आसान सवाल है, कुछ लोगों को नहीं भी पता हो सकता है इसका आंसर, कुछ लोगों को पता भी हो सकता है। तो जल्दी से आप मेरे को आंसर कर दीजिए फटाफट, ताकि हम आइडिया लगा सकें कितने लोगों को इसका आंसर मालूम है, तो ज़्यादा बेहतर होगा। जल्दी जल्दी आप लोग आंसर करते जाइए, ठीक है। वन टू नाइन सवाल ये है कि pregnancy test is based on detection of, तो इसके नाम से ही आता है, जो कि आप किट देखते होंगे यूपीटी टेस्ट जब आप लगाते हैं, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट, तो उसमें शॉर्ट फॉर्म लिखा होता है, वही शॉर्ट फॉर्म का फुल फॉर्म यहाँ ऑप्शन में दिए हुए हैं। तो आप आंसर फटाफट कर दीजिए, उतना कठिन नहीं है, बहुत आसान है। आंसर अगर आपको पता है तो जल्दी से आप कर दीजिए। बाकी हम यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं। पहला option human chronic chorionic gonadotropin, उसके बाद एस्ट्रोजन, प्रोलैक्टिन, उसके बाद प्रोजेस्ट्रॉन। ये तीन चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो इसमें ज़्यादा डिटेल में बात करने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है, बाकी चीज़ों के बारे में। तो प्रेगनेंसी टेस्ट जब आप करते हैं तो किट के ऊपर ही लिखा होता है, सॉरी एच सी जी, ठीक है, ये शॉर्ट फॉर्म है, एच सी जी लिखा होता है। तो आप तो अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा होगा, ए होगा, ठीक। चलिए अगले सवाल की तरफ हम चलते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा है, the ideal pH of Leishman stain for malarial parasite demonstration. तो लीशमान स्टेन का पीएच कितना होता है मलेरियल पैरासाइट को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए? करेक्ट ऑप्शन अगर आपको पता है तो आप कर दीजिए। यहाँ पर चार ऑप्शन है, सेवन पॉइंट टू, एट पॉइंट थ्री, उसके बाद ये सिक्स पॉइंट एट होगा, ठीक है, उसके बाद सिक्स पॉइंट थ्री।
तो इस तरीके से चार ऑप्शन आपके पास हैं। अगर आपको आंसर पता है तो आप बता दीजिए, बाकी हम आंसर आपको बता देते हैं। चलिए हम आंसर बता देते हैं, आप कमेंट करते जाइए। तो इसका करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा ए वाला, ठीक है। तो ए जो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर 7.2, तो ये आइडियल पीएच लीशमान स्टेन का रखते हैं हम लोग जब मलेरिया पैरासाइट को डेमोन्स्ट्रेट किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे आज के सवाल होते हैं। इंस्टाग्राम पर मेरे को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा फटाफट से। इंस्टाग्राम का लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से आप लैब टेक्नोलॉजिस्ट दिनेश के नाम से है, वहाँ पर मेरे को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और फेसबुक पेज पे भी कर सकते हैं। और इस तरीके से अगर आपको कोई और सवाल है तो आप कमेंट्स करते जाइएगा और मेरे से पूछ सकते हैं सवाल। और thank you so much video देखने के लिए। अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं वीडियो को। लाइक ज़रूर करके जाना, लाइक करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उससे हमें मोटिवेशन मिलता है और वीडियोस बनाने के लिए कि आपको अच्छा लगता है, वीडियो कैसा लगता है वो भी आप कमेंट्स करके हमें बता सकते हैं। Thank you so much.